Hello good morning dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CITS 2020 की थर्ड काउंसलिंग का जो चॉइस किया था आपने उसका रिजल्ट आ चुका है। तो सिंपली आपको क्या करना है कि nimionlineadmission dot in पर आ जाना है और आपको यहाँ पे देखिए सेकेंड राउंड ट्रांसफर का लिस्ट दिखाई दे रहा होगा, उसके जस्ट नीचे counselling round third choice applied candidate log in and check allotment, यानी कि जितने भी काउंसलिंग थर्ड में पार्टिसिपेट किया इस पर क्लिक करके अपना लॉगिन करके चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली इस पर टैप करना होगा, क्लिक करना होगा, तो आपको आ, यहाँ पे लॉगिन पेज पे ले जाएगा, जहाँ पे आपको रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और साथ में आपको कैप्चा कोड डालकर लॉगिन कर लेना है। चलिए मैं लॉगिन कर ले रहा हूँ। यहाँ पे मैंने लॉगिन कर लिया और सिंपली इस पे लॉगिन पे क्लिक कर दूंगा तो हमारे सामने ऐसा कुछ आ जाएगा। मैंने ऑलरेडी एडमिशन ले रखा था कि लखनऊ आईटीओटी में, तो इसलिए मैंने कोई ट्रांसफ़र नहीं, कोई थर्ड चॉइस में मेरा कोई वो नहीं था। तो यहाँ पे साफ साफ लिख रहा है अगर आपने थर्ड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया होगा तो आपको यहाँ कॉलेज दिखाई देगा, नहीं अलॉट हुआ होगा तो वहाँ नॉट अलॉटेड लिखेगा। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे मुझे कॉलेज मिला था, थर्ड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया था। यहाँ पे लिख रहा है you already got admission at Lucknow ITOT government of Uttar Pradesh, can not proceed for counselling third, यानी कि तीसरे काउंसलिंग के लिए नहीं पार्टिसिपेट कर सकते। अब जैसे मान लीजिए अगर आपको कॉलेज मिला है आईटीओटी लखनऊ या कहीं भी एनएसटीआई कॉलेज मिलना है तो आपको करना क्या है, ये तो आपको अगर ऐसा कुछ आएगा, जैसे आपको कॉलेज मिल जा रहा है तो आपको करना क्या होगा थर्ड काउंसलिंग में। देखिए आज का दिन जो था allotment institute आपको दिखाई दे, देगा। उसके बाद देखिए क्या होगा, 3 जनवरी से लेकर 6 जनवरी तक आपको किसी भी नज़दीकी एनएसटीआई में पहुंचकर DOCUMENT VERIFICATION के लिए अपना DOCUMENT VERIFICATION करा लेना है। DOCUMENT VERIFICATION में आपको सभी ओरिजिनल ले जाना है और फोटोकॉपी भी ले जाने हैं। ओरिजिनल में आपको ले जाना है हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, आईटीआई डिप्लोमा का मार्कशीट और उसका certificate, caste certificate, Aadhaar card, ठीक है, ईडब्ल्यूएस की सर्टिफिकेट ले लीजिएगा, अगर पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट होगा तो वो भी रख लीजिएगा। ये सभी चीज़ें जरूरी है। और साथ ही साथ आपका जो इंस्टीट्यूट अलॉट हुआ है वो फीस, फीस रसीद के साथ आपको इंस्टीट्यूट जो अलॉट हुआ है वो लेटर ले जाना है और आपको DOCUMENT VERIFICATION कराकर आपको प्रोविजनली एडमिशन ले लेना है। जब आपको प्रोविजनली एडमिशन 6 तारीख से पहले पहले ले लेना है, आपके पास बहुत समय है, जाइए अगर आपको कॉलेज मिल गया तो नज़दीकी एनएसटीआई में। और उसके बाद अगले 7 जनवरी की जब 6 तारीख तक एडमिशन हो जाएगा सबका, तो अगले दिन अगर आपको अपने हिसाब से फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है तो उस दिन आप 7 जनवरी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ट्रांसफ़र में कैसे पार्टिसिपेट करेंगे ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यदि 7 तारीख को ट्रांसफ़र खुल रहा है तो मैं ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा कि आप कैसे ट्रांसफ़र में पार्टिसिपेट करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही बताना था दोस्तों, आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.